नमस्कार मित्रों, स्वागत स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। खबर देख सकते हैं, खबर बेसिक शिक्षा परिषद के सभी शिक्षकों के लिए है। सभी परेशान हैं, सभी के बीच में एक चिंतन का मुद्दा है और मुद्दा है summer camp. पहले खबर पढ़ते हैं, फिर बात करेंगे। महानिदेशक का आदेश नहीं मानेगा शिक्षक संघ। प्राथमिक शिक्षक संघ महानिदेशक शिक्षा का आदेश मानने के तैयार नहीं है। पाँच से ग्यारह जून तक परिषदीय स्कूल खोलकर summer camp का आयोजन कराने को लेकर ब्लॉक अध्यक्षों ने साफ इनकार कर दिया है। कहा है कि 45 डिग्री तापमान में इसके बच्चों को बुलाकर हीट स्ट्रोक का शिकार बना दिया जाएगा। शासन यह आदेश वापस ले। प्राथमिक शिक्षक संघ खजुआ ब्लॉक अध्यक्ष बलराम सिंह का कहना है कि प्रशासन एक तरफ ऐसे मौसम में घरों के अंदर रहने के लिए सलाह दे रहा है, वहीं दूसरी तरफ नौनिहालों को स्कूल बुलाने के लिए आदेश जारी कर रहा है। ये बात तो बिल्कुल सही है, हीट वेव के लिए आपके मोबाइल में मैसेजेस भी आते होंगे बीच बीच पे कि आपको घर पे रहना है, तो ये बात थोड़ी तर्कसंगत नहीं दिखती है। महानिदेशक का यह आदेश नौनिहालों की सुरक्षा के लिए खतरा बन सकता है, ऐसे में यह आदेश नहीं माना जाएगा। प्राथमिक शिक्षक संघ के हसवा ब्लॉक अध्यक्ष शैलेंद्र सिंह भदौरिया का कहना है कि महानिदेशक का यह तुगलकी फरमान नौनिहाल का की सुरक्षा को बाद में बाधक है। आदेश को वापस लेने के मुख्यमंत्री को ट्वीट भी किया है। स्कूल खोलने के साथ मौसम परिवर्तन होने पर ऐसा आयोजन संभव है। अब मामला कहाँ से बनता है वो भी देख लेते हैं। तो जो बेसिक शिक्षा परिषद और कह लीजिए अब महानिदेशक, पहले केवल बेसिक की महानिदेशक हुआ करता था, अब माध्यमिक को मिलाकर भी महानिदेशक हैं। कंचन वर्मा जी का एक आदेश आया है जिसके अंतर्गत इस बार गर्मी की छुट्टियों में पाँच से ग्यारह जून तक परिषदीय स्कूलों को खोलना है और summer camp का आयोजन करना है। अब summer camp का आयोजन गर्मी की छुट्टियों में, अब इसमें कई मुद्दे एक संग जुड़ जाते हैं। सबसे पहली बात कि जब 25 दिन की छुट्टियां केवल रह गई हैं, आप लोग जानते होंगे 40 दिन की टोटल छुट्टी होती है, जिसमें 15 दिन की छुट्टी ठंड में कर दी गई है और 25 दिन की छुट्टियां ही केवल गर्मी में दी जाती हैं, जो कि सबसे पहली समस्या गांव के बच्चों और उनके अभिभावक को समझाना है। गांव के जो अभिभावक हैं उनका आज भी मानना ये है कि स्कूल एक जुलाई से ही खुलेंगे। उनको कई बार समझाया भी गया है, लेकिन उनका साफ-साफ कहना होता है कि सर जी इतनी गर्मी होती है तो हम तो स्कूल एक तारीख से ही भेजब। वो उनके सेंटेंसेस होते हैं और उनके तर्क सही भी हैं, क्योंकि उन्होंने इसी हिसाब से पढ़ाई भी करी है तो उनको ये चीज़ सही भी लगती है। हालांकि बदलाव हो चुका है, अब केवल 25 दिन की छुट्टी होती है। उनको समझाने पर फिफ्टी परसेंट जो से ज़्यादा बल्कि जो पेरेंट्स होते हैं वो बच्चों को भेजने के लिए तैयार नहीं होते हैं। अब जब गर्मी की छुट्टियों में कटौती हुई है क्योंकि वो ठंड में दे दी गई हैं, अब शिक्षकों को बुलाना भी एक तरीके से तर्कसंगत नहीं है। देखिए एक बात समझिएगा, हमारे बेसिक शिक्षा परिषद में जो सबसे बड़ी समस्या आती है वो है नियमों के संग ढीला ढाली।
किसी भी विभाग में अगर किसी व्यक्ति को एक भी दिन के लिए एक्स्ट्रा छुट्टी वाले समय में बुलाया जाता है तो उसको उसके लिए प्रतिकर अवकाश दिया जाता है। और एक नियम ये है कि नौ दिन तक अगर आप लगातार काम करते हैं तो आपको नौ दिन के हिसाब से आपको प्रतिकर अवकाश मिलता है। लेकिन अगर आप दस या दस से ज़्यादा दिन के लिए काम करते हैं तो आपको एक रेशियो के हिसाब से छः या सात ई एल दी जाती हैं। अगर इस प्रकार का आयोजन हो तो उसमें सरकार को या विभाग को या महानिदेशक को भी एक चीज़ क्लियर करनी चाहिए कि इतने दिन कार्य करने पर क्या प्रतिकर अवकाश मिलेगा या फिर इस पर कोई ई एल मिलेगी या क्या रूपरेखा है या आगे का क्या प्लान है, उसको भी ज़रूर जाहिर करना चाहिए। लेकिन इन छुट्टियों से बढ़कर, इन ई एल प्रतिकर से बढ़कर जो मुद्दा बनता है वो बनता है बच्चों की सुरक्षा। एक तरफ मैसेज आ रहा है फ़ोन में कि इन इन ज़िलों में भारी हीट वेव की सूचना है, कृपया करके आप लोग घर के बाहर ना निकलें। आपके पास मैसेज आ रहे होंगे, अगर नहीं आ रहे होंगे तो मेरे पास आया है, मैं आपको वो उसका स्क्रीनशॉट भी शेयर करूँगा। तो इस तरह के जब मैसेजेस आपके पास आ रहे हैं और उसी बीच आप प्राइमरी के बच्चों को स्कूल बुलाना चाहते हैं summer camp के माध्यम से, तो ये बात बिल्कुल भी तर्कसंगत नहीं बैठ रही है। पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस टेम्परेचर जा रहा है, आज नापा गया है मेरे इलाके में सैंतालीस डिग्री टेम्परेचर है। इस बीच बच्चों को विद्यालय बुलाना बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है और शिक्षकों के लिए भी सेफ़ नहीं है। गांव बगल में है नहीं, शहरों में स्कूल होते नहीं हैं, ट्रैवल करके दूर जाना, वापस आना इस गर्मी में अगर हीट वेव के कारण किसी के संग कुछ ऊपर नीचे होता है तो उसका ज़िम्मेदार कौन होगा। बच्चों को विद्यालय बुलाना, घंटों कर वहाँ बैठालना और उस बीच में कुछ ऊपर नीचे हो गया उसकी ज़िम्मेदारी कौन लेगा। और क्या बच्चे वाकई में विद्यालय आएंगे, क्योंकि गर्मी की छुट्टियों में ज़्यादातर आपको देखने के लिए मिलेगा कि जो बच्चों की माँ होती हैं वो उनको लेकर मायके या फिर जिसको हम कहते हैं नाना नानी के घर चले जाते हैं। तो बच्चों की जो उपस्थिति भी बहुत मुश्किल है, गर्मी अत्यंत है बच्चों के लिए भी, शिक्षकों के लिए भी, और उन छुट्टियों के बीच में जो कार्य हो रहा है तो क्या उस पर कोई एक्स्ट्रा छुट्टी मिलने वाली है। इस तरह के कई सवाल जो हैं वो खड़े हो रहे हैं, जिसको लेकर प्राथमिक शिक्षक संघ संघ का एक बिल्कुल सही निर्णय है कि महानिदेशक मैम का जो ये आदेश है ये गर्मी को देखते हुए बिल्कुल भी तर्कसंगत नहीं बैठ रहा है, बिल्कुल भी किसी भी प्रकार से पढ़ाई के प्रति आ, बिल्कुल भी जागरूक नहीं दिख रहा है। गर्मी अत्यंत है, अभी टेम्परेचर और बढ़ने के आशंकाएं हैं, ये भी आप लोग जानते हैं, जिसको हम नौतपा कहते हैं, वो भी चल रहा है। तो इस बीच इस तरह का आदेश मेरे हिसाब से या संघ के हिसाब से भी थोड़ा सा सही नहीं है।
महानिदेशक को थोड़ा सा इस पर विचार करना चाहिए। समय आगे पीछे रख सकते हैं, एक्स्ट्रा क्लास जो होती है या छुट्टियों में या स्कूल के बीच में अलग से कुछ कार्यक्रम चलाना, ये एक बार सोचा जा सकता है। लेकिन इस वक्त इतनी गर्मी है, इस वक्त बच्चों को विद्यालय बुलाना बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है और कुछ भी ऊंच नीच हो गई तो उसका जवाब देते किसी भी अधिकारी कर्मचारी को नहीं बनेगा। इसलिए उम्मीद है, सभी से उम्मीद है कि कृपा करके मुख्यमंत्री जी को ट्वीट करें, महानिदेशक जी को ट्वीट करें या फिर अपने ज़िले की जो डीएम है उनको ट्वीट करें। इस तरह के आदेश से थोड़ा बचना चाहिए। <clears throat> केवल कर्मचारी नहीं, आपको बच्चों का भी सोचना है। ऐसा नहीं है कि आप सोचें कि कर्मचारियों को काम पे लगा दें, वो आप काम पे लगा देंगे, अंततः कर्मचारी तो विद्यालय पहुँच जाएगा, लेकिन बच्चों के संग भी आ, ये एक गलत होगा अगर किसी के संग कुछ गड़बड़ होती है तो। लास्ट तक आपने वीडियो देखी, बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को अपने मित्रों तक जरूर शेयर करिएगा, सभी शिक्षक शेयर करिएगा। ये बात सुनना ज़रूरी है, इन मुद्दों मुद्दों को जानना ज़रूरी है और ट्वीट करना भी ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप अपनी सही चीज़ पर बात नहीं उठाएंगे तो वो ज़रूर गलत होगा। लास्ट तक आपने वीडियो देखी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।